महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी के भीतर टिकट बंटवारे को लेकर के चले ड्रामे के बाद अब बागी खेल बिगाड़ने पर उतारू हो गए हैं। राज्य के सबसे अहम विदर्भ क्षेत्र में टिकटों को लेकर के एमवीए में घमासान मचा था। यहाँ पर बागियों ने गठबंधन का खेल बिगाड़ने के लिए ठान लिया है। विदर्भ के बड़े कांग्रेस नेता सुनील केदार के समर्थकों ने उमेर, हिंगणा और रामटेक निर्वाचन क्षेत्रों से निर्दलीय नामांकन दाखिल किया है। लिहाजा केदार की भूमिका से महाविकास अघाड़ी में विवाद की चिंगारी भड़क गई है। कांग्रेस नेता सुनील केदार के समर्थक मिलिंद सट्टे ने उमरेड निर्वाचन क्षेत्र से आवेदन दाखिल किया है। उज्ज्वला बोधारे और वृंदा नागपुरे ने हिंगाना निर्वाचन क्षेत्र से अपना नामांकन दाखिल किया। केदार खुद रामटेक में निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर उतरे हैं। कांग्रेस जिला अध्यक्ष राजेंद्र मूलक का समर्थन किया है। केदार ने ये सुनिश्चित करने के लिए बहुत प्रयास किया कि हिंगणा निर्वाचन क्षेत्र कांग्रेस के पास रहे, लेकिन यह निर्वाचन क्षेत्र शरद पवार गुट के लिए छोड़ दिया गया। चूंकि यह सीट पवार गुट के खाते में चली गई, इसलिए इस निर्वाचन क्षेत्र से केदार ने अपने उम्मीदवार उतार दिए। पवार गुट से उज्ज्वला बोधारे या वृंदा नागपुरे को नामांकन मिलने की उम्मीद थी, लेकिन शरद पवार ने इसे स्वीकार नहीं किया। उन्होंने इस सीट से तीन बार के विधायक रहे पूर्व मंत्री रमेश बंग को टिकट दिया है। हिंगणा निर्वाचन क्षेत्र की तरह केदार की उमरेड निर्वाचन क्षेत्र में कुछ मांगे थी। केदार चाहते थे कि उमरेड में पूर्व नगर सेविका दर्शनी धवड़ या मिलिंद सूते को कांग्रेस से नामांकित किया जाए, लेकिन कांग्रेस नेतृत्व ने एक बार फिर से संजय मेश्राम को मौका दिया। रामटेक में ठाकरे ग्रुप के विशाल बरबेटे उम्मीदवार बनाए गए हैं, लेकिन इस रामटेक में भी केदार ने कांग्रेस जिलाध्यक्ष मूलक को उम्मीदवार बनाने के लिए काफ़ी प्रयास किए। इसके लिए वो दो बार मुंबई भी, मातोश्री में भी गए थे और उद्धव ठाकरे से मुलाकात की थी, लेकिन दोनों दौरों से भी कोई फायदा नहीं हुआ। इस सारे घटनाक्रम से केदार बेहद आहत हुए और सोमवार शाम उन्होंने अपने समर्थकों की बैठक की। इस बैठक में उन्होंने अपने समर्थकों को चुनावी मैदान में उतारने का फैसला किया। रामटेक से राजेंद्र मूलक ने निर्दलीय पर्चा भरा है। इसके बाद उनके समर्थकों ने भी बगावत का झंडा बुलंद करते हुए हिंगाना और उमरेड विधानसभा क्षेत्रों में अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। कांग्रेस नेता केदार ने महाविकास अघाड़ी को परेशान करने के लिए अपने समर्थकों को चुनावी मैदान में उतार दिया है, लेकिन सावनेर विधानसभा क्षेत्र से केदार की पत्नी अनुत्ता केदार को कांग्रेस ने उम्मीदवार बनाया है। इसलिए महाविकास अघाड़ी के कार्यकर्ता पूछ रहे हैं कि तीन विधानसभा क्षेत्रों में समर्थकों को निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में मैदान में उतार दिए, फिर सावनेर में निर्दलीय उम्मीदवार क्यों नहीं उतारे। यह इलाका कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष नाना पटोले का है। बावजूद इसके इलाके में थोक भाव में बागी नेता मैदान में उतरे हैं। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि सीट बंटवारे में तगड़ी बार्गेनिंग करने वाले नाना पटोले इन बागियों को क्यों नहीं थाम रहे हैं। हालांकि बागी केवल महाविकास अघाड़ी में नहीं बल्कि महायुति में भी बागी हैं। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव में एक दूसरे के खिलाफ महायुति और एमवीए यानी महाविकास अघाड़ी की टेंशन फिलहाल अपने आप बढ़ रखी है। टिकट बंटवारे से नाराज बागी दोनों तरफ हैं और उन्हें मनाए बिना चुनाव की नैया पार होती नजर नहीं आ रही। लिहाजा दोनों ही गठबंधन के बड़े नेता बागियों को मनाने में जुटे हुए। इस बीच शुक्रवार को महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम और बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि वे नाराज हैं, लेकिन वे अपने ही हैं, हम उन्हें जल्द मना लेंगे। दोनों गठबंधन में कुल 50 बागी मैदान में हैं, जिनमें महायुति से सबसे अधिक 36 बागियों ने पर्चे दाखिल किए हैं। नाम वापसी की आखिरी तारीख 4 नवंबर को ही दोनों गठबंधन की तरफ से दावा किया जा रहा है कि तब तक बागियों को मना लिया जाएगा और जहां भी वे अपने ही दल के नेता हैं, कैंडिडेट थे, उनके खिलाफ मैदान में उतरे हैं, उन्हें वापस लेने के लिए राजी कर लिया जाएगा। हालांकि इतने कम समय में इतने बागियों को मनाना आसान भी नहीं है। पूरे महाराष्ट्र में तकरीबन 50 ऐसे उम्मीदवार हैं जिन्होंने अपनी पार्टी से अलग रास्ता तय करने का फैसला कर रखा है। इनमें भी सबसे ज़्यादा 36 उम्मीदवार महायुति गठबंधन से हैं। इनमें बीजेपी से 19 और शिंदे सेना से 16 नाम शामिल हैं, जबकि अजीत पवार की एनसीपी से एक उम्मीदवार हैं। एकनाथ शिंदे की पार्टी के 9 बागियों ने उन सीटों से नामांकन दाखिल किया है जहां से बीजेपी पहले से ही उम्मीदवार उतार चुकी है। इन सीटों में मुंबई की एरोली, मुंबई की अंधेरी ईस्ट, जलगांव जिले की पेचोरा और ठाणे की बेलापुर सीट शामिल है। बीजेपी के 10 बागी उम्मीदवारों ने इन सीटों पर नामांकन दाखिल किया है जहाँ से शिवसेना उम्मीदवारों ने नामांकन किया है। इन सीटों में अलीबाग, रायगढ़ की करजत, बुल्ढाना की मुंबई उपनगर की बोरीवली और जालना की आदि शामिल हैं। इसी तरह अजित पवार के एनसीपी के खिलाफ बीजेपी के 9 और शिवसेना के 7 विद्रोही उम्मीदवारों ने सिर उठा रखा है। एनसीपी ने एकमात्र बागी उम्मीदवार जो है नासिक की नंदगांव सीट से नामांकन दाखिल किया। महाविकास अघाड़ी में हालत कुछ यूं ही है। यहाँ कुल 14 बागी हैं, जिनमें से सबसे अधिक बागी कांग्रेस से 10 हैं। कांग्रेस के 4 विद्रोही उम्मीदवारों ने अपने सहयोगी दलों के खिलाफ ठाणे के कोपरी पचखड़ी, मुंबई की बायकुला और नागपुर की रामटेक सीट पर नामांकन दाखिल कर रखा है। उद्धव ठाकरे की शिवसेना के बागियों ने भी मुंबई उपनगर की मानखुर्द शिवाजीनगर सीट पर नामांकन दाखिल किया। कुछ अन्य सीटों पर एनसीपी शरद पवार की पार्टी के बागी उम्मीदवार भी ठाकरे की सेना और कांग्रेस के खिलाफ नामांकन कर चुके हैं। कुल मिलाकर के कि दोनों ही गठबंधन में बागियों की भरमार है और बागी लगातार टेंशन पैदा कर रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा 4 नवंबर तक में कितने बागी मान जाते हैं या राजी हो जाते हैं और उसके बाद अपना पर्चा वापस लेते हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।